हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार दोस्तों, आज की चर्चा में हम लोग बातचीत करेंगे कि आखिर किस तरीके से रूस ने हाल के समय में अपनी अर्थव्यवस्था को लगातार बेहतर किया है और इसकी बानगी World Bank के द्वारा हाल ही में तब देखी गई जबकि World Bank ने रूस को हायर इनकम वाले देशों की कैटेगरी में शामिल किया है। आज की चर्चा में हम लोग ये समझेंगे कि आखिर क्या रूस की अर्थव्यवस्था के स्तर पर गतिविधियां चल रही हैं और लगातार आर्थिक प्रतिबंधों को झेलते हुए भी रूस ने ये कारनामा कैसे किया है। आइए चर्चा की शुरुआत करते हैं। सामने पैनल पर World Bank के द्वारा जो एक महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है, बीते एक जुलाई को इस जानकारी को World Bank ने प्रकाशित किया है और इसी के अंतर्गत जो ये आप एटलस देख रहे हैं, पूरे विश्व का एटलस है ये, और उसमें ये दर्शाया गया है कि जो रूस है ये हाल के समय में एक उच्च आय वाले देशों की श्रेणी में आ चुका है। यहाँ पर हमें ये समझने की ज़रूरत है कि आखिर किस आधार पर विश्व बैंक के द्वारा ये जो आंकड़ा है वो जारी किया गया है। ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए समझना, क्योंकि हर साल एक जुलाई को एटलस विधि का इस्तेमाल करते हुए किसी भी देश के ग्रॉस नेशनल इनकम यानी कि सकल राष्ट्रीय आय के आधार पर ये आंकड़े जारी किए जाते हैं। प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय को निर्धारित करने के लिए उस पार्टिकुलर देश की जो स्थानीय मुद्रा होती है, जैसे कि भारत की बात करें तो भारत की स्थानीय मुद्रा है रुपया, तो रुपए को कन्वर्ट किया जाता है डॉलर में और रुपए के मूल्य को डॉलर में कन्वर्ट करके ये चेक किया जाता है कि भारत का जो ग्रॉस नेशनल इनकम होना चाहिए प्रति व्यक्ति के हिसाब से वो क्या होना चाहिए, और इसी के आधार पर ये आंकड़े जारी किए जाते हैं। और then फिर ये पता लगा है कि जो रूस है, चूंकि रूस में जो करेंसी है वो है रूबल, और रूबल को फिर कन्वर्ट किया गया डॉलर के अंतर्गत, और then फिर ये पता लगाया गया कि अरे भाई यहाँ तो जो मामला है वो ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर रहा है। जहां रूस एक एक तरफ आर्थिक प्रतिबंधों को झेल रहा है, वहीं अब वह हाई इनकम वाली कैटेगरी में शामिल हो रहा है, यानी कि वहाँ के जो जनता है उनकी जो आय है वो कहीं बेहतर है, है ना। तो यहाँ पर इसी चीज़ को समझने की ज़रूरत है दोस्तों। जो विश्व बैंक का एक प्रकाशन है, पब्लिकेशन है, जिसका नाम है एटलस ऑफ ग्लोबल डेवलपमेंट, उसी के द्वारा इस एटलस विधि का इस्तेमाल किया जाता है, जिसके तहत ये जो प्रक्रिया है इसको अंजाम दी जाती है। दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जब हम रूस के इस शिफ्टिंग को देखें तो रूस जहां पहले अपर मिडिल इनकम यानी कि उच्च मध्यम आय वाली श्रेणी में शामिल था, वहीं अब ये हाई इनकम वाली श्रेणी में आ चुका है। ये अपने आप में इंपॉर्टेंट तो है ही, लेकिन यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जो इसका प्रतिद्वंदी है यूक्रेन, वो भी कम नहीं है, वह भी निम्न मध्यम आय वाली कैटेगरी से शिफ्ट होकर के अपर मिडिल इनकम यानी कि उच्च मध्यम आय वाली कैटेगरी में शामिल हो चुका है। तो यहाँ ये दोनों ही जो प्रतिद्वंदी हैं एक तरीके से आगे बढ़ते हुए ही दिख रहे हैं। बेशक बीते दो साल से भी अधिक समय से ये दोनों युद्ध में रहते हैं। कहीं ना कहीं जो युद्ध अर्थव्यवस्था के बारे में हम लोग बातचीत करते हैं, युद्ध अर्थव्यवस्था का जो एक इम्पैक्ट है वो इम्पैक्ट यहाँ पर दिख रहा है। हम लोग अभी उसके बारे में चर्चा करेंगे कि आखिर युद्ध अर्थव्यवस्था में क्या चीज़ें शामिल होती हैं और क्यों इस तरीके से हमें दिख रहा है। दोस्तों यहाँ पर जब हम भारत की बात करें तो भारत वर्तमान में निम्न मध्यम आय वाले देशों की ही कैटेगरी में है। यदि भारत के GNI Per Capita यानी कि प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय की गणना करें, कैलकुलेट करें, तो ये लगभग 2540 डॉलर के आसपास आता है, यानी कि दो लाख से भी कुछ ज़्यादा, मान लीजिए कि दो लाख बारह हज़ार रुपये के आसपास में यह आंकड़ा बैठता है। तो भारत वर्तमान में लोअर मिडिल इनकम की श्रेणी में आता है। यहाँ पर दोस्तों ध्यान रखिएगा कि जो रूस के संदर्भ में बीते कुछ समय से जो टिप्पणियां देखी जा रही थी वैश्विक बिरादरी में, वो निश्चित तौर पर बहुत अधिक सटीक बैठ रही हैं वर्तमान परिप्रेक्ष्य में, जबकि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने भी ये एक अनुमान जताया था 2025 के लिए जो अनुमान है रूस की बढ़ोतरी का वो है तीन दशमलव दो फीसदी, और ये जो अनुमान है वो फ्रांस, ब्रिटेन और जर्मनी जैसे देशों को भी पीछे छोड़ रहा है। ऑल एडवांस्ड इकोनॉमीज को भी पीछे छोड़ते हुए रूस कहीं आगे निकल रहा है। ये मैं नहीं बल्कि आईएमएफ कह रहा है, है ना। तो यहाँ पर इस चीज़ को ध्यान में रखने की आवश्यकता है। अब थोड़ी सी बात और हम कर लें कि आखिर रूस को आर्थिक लाभ जो हो रहा है उसके पीछे की वजहें क्या कुछ हो सकती हैं। पहली महत्वपूर्ण वजह तो यह है दोस्तों कि युद्ध अर्थव्यवस्था के कारण निश्चित तौर पर इससे फायदा हो रहा है, और ये फायदा केवल रूस को ही नहीं, कहीं ना कहीं यूक्रेन को भी हो रहा है, जिसका परिणाम मैंने आपको बताया भी कि लोअर मिडिल इनकम से ये अपर मिडिल इनकम की श्रेणी में आ चुका है यूक्रेन, है ना। अब थोड़ा सा यहाँ पर ये समझिए कि साहब जब दो देश युद्ध में लगातार रत हैं तो ऐसे में उनकी अर्थव्यवस्था तो चरमरानी चाहिए, क्यों? लेकिन यहाँ पर दरअसल बात यह है कि आखिर लड़ाई करने के लिए भी तो पैसे की ज़रूरत होती है, और जो पैसा है वो पैसा केवल और केवल ऐसा नहीं है कि हथियारों की खरीद में ही इस्तेमाल हो रहा है, बल्कि कहीं ना कहीं जो एक वहाँ की अर्थव्यवस्था है, उस देश की अर्थव्यवस्था है, वो बेहतर तरीके से सर्कुलेट भी हो रही है। कैसे सर्कुलेट हो रही है इसको थोड़ा सा ऐसे समझिए कि मान लीजिए कि रूस में लगातार जिस तरीके से मिसाइलें बन रही हैं, जिस तरीके से लोगों को सैन्य सेवाओं में भर्ती किया जा रहा है, तो जो व्यक्ति, जो लोग सैन्य सेवा में आ रहे हैं वो पैसा तो ले ही रहे हैं, उनको पैसा तो दिया ही जा रहा है, हर महीने उनको वेतन तो मिलता ही होगा, और जब उनके पास में वेतन आ रहा है तो वो उस वेतन का इस्तेमाल अपने परिवार के भरण पोषण में भी करते होंगे, पैसा भेजते होंगे अपने परिवारों को। और जो औद्योगिक गतिविधियां हैं उन डिमांड्स को फुलफिल करने के लिए प्रोडक्ट्स क्या या उत्पादन कर रही है, प्रोडक्शन कर रही हैं, बहुत बड़े पैमाने पर प्रोडक्शन हो रहा है। जहां एक तरफ हथियारों का उत्पादन हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ दूसरी तरफ जो ग्रॉसरीज हैं या जो अनाज हैं उनका भी उत्पादन किया जा रहा है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं एक दूसरे से इंटरलिंक्ड हैं, इसको हम अलग अलग करके नहीं देख सकते। और इसके अलावा दोस्तों ध्यान रखिएगा कि रूसी जनता के मध्य में रूसी सरकार के द्वारा एक स्टेबलाइजेशन की स्थिति को इंडिकेट किया गया है, स्थिरता की स्थिति को इंडिकेट किया गया है कि आपको कुछ नहीं होने वाला है, आप बिल्कुल परेशान मत होइए। और इसके लिए क्या कोशिश की गई, इसके लिए वेतन में वृद्धि की गई, जिसका वेतन कम था उसका वेतन बढ़ा दिया गया, तो और क्या चाहिए। और जब जिसका वेतन बढ़ गया तो वो अपना जीवन जी रहा है, उसको क्या दिक्कत है। इसके अलावा जो एक बड़ी बात देखी गई वो ये देखी गई कि भाई बड़ी संख्या में जब सैन्य भर्तियां होने लगी, सैनिकों को युद्ध के लिए तैयार किया जाने लगा, तो इसके बाद जो एक वैक्यूम की स्थिति जनरेट हुई, बाकी जो अन्य क्षेत्र हैं वहाँ पर ऐसा तो है नहीं कि पूरा का पूरा जो रूस है वो केवल और केवल युद्ध ही कर रहा है, बाकी कुछ नहीं कर रहा है, बाकी गतिविधियां ठप तो नहीं है। तो बाकी गतिविधियां जब ठप नहीं है तो वहां पर भी तो लोगों की ज़रूरत है। और बड़ी संख्या में जब सेना में लोग जा रहे हैं तो बाकी जो क्षेत्र हैं वहां पर जो वैक्यूम क्रिएट हो रहा है जॉब के स्तर पर, उसको फिल करने के लिए वैकेंसी निकाली जा रही है, जॉब दिया जा रहा है उन लोगों को। तो यहाँ ध्यान रखिएगा कि बड़ी संख्या में सैन्य भर्ती के कारण नए सिरे से अन्य क्षेत्रों में भर्ती की प्रक्रिया शुरू की गई और देन उनको भी वेतन मिलना शुरू किया गया। और जब उनको भी वेतन मिलने लगा तो उनकी भी जो आय है वो बढ़ी। जब आय बढ़ती है तो आपको पता है कि भाई आज आपकी आय मान लीजिए कि पाँच हज़ार है, कल आपकी आय पचास हज़ार होगी, तो आप सामान ज़्यादा खरीदना चाहेंगे या कम खरीदना चाहेंगे, है ना। एक सीमा तक तो आप चाहेंगे कि भाई हम ठीक ठाक मात्रा में सामान खरीदें। हम आज यदि स्कूटी पर चलते हैं तो कल कार पर चलें, आज हम टेबल फैन लगाते हैं, आज हम कूलर लगाते हैं तो कल को हम एसी लगाएं। तो यहाँ पर जो डिमांड है वो डिमांड बढ़ती जाएगी और इसी के आधार पर जो सप्लाई है सप्लाई भी बढ़ेगा। और सप्लाई कहाँ से होगा? उद्योग धंधों से होगा। और उद्योग धंधों में जब उत्पादन होगा तो उद्योग धंधे में जो मजदूर काम कर रहे हैं उनकी भी आय बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी? बिल्कुल बढ़ेगी। तो इस हिसाब से जो ये इनकम है वो इनकम का जो बार है वो और ऊंचा होगा। और यही यहाँ पर दिखाया जा रहा है कि भाई ग्रॉस नेशनल इनकम में जो बार है रूस का वो और ऊंचा हुआ है और निश्चित तौर पर इससे रूस को लाभ हुआ है। इसके अलावा दोस्तों ध्यान रखिएगा कि तेल का जो निर्यात रूस के द्वारा लंबे समय से भारत, चीन और ब्रिटेन के साथ भी कहीं ना कहीं किया गया है, वो भी इसके लिए एक सकारात्मक संदेश साबित हुआ है। अब आपको लगेगा कि अरे सर ये तो यूरोपीय देशों ने तो आर्थिक प्रतिबंध लगा रखा है, तो ब्रिटेन के साथ व्यापार की, तेल के व्यापार की क्या संभावना हो सकती है? लेकिन ऐसा हो रहा है और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, कई सारे समाचार पत्रों में ऐसी जानकारियाँ मिल रही हैं कि कहीं ना कहीं से लूप होल जैसी स्थिति पैदा हुई है और उससे रूस ने ब्रिटेन को तेल का बहुत बड़े पैमाने पर निर्यात किया भी है और उससे रूस को फायदा हुआ भी। इसके अलावा रूस ने पूर्वी एशियाई देशों के साथ में भी तेल के निर्यात में कुछ बेहतर जो व्यवस्थाएं हैं उसको अंजाम दिया है। और इसके अंतर्गत दोस्तों ध्यान रखिएगा कि रूस ने अपने ई एस पी ओ यानी कि Eastern Siberian Pacific Ocean oil pipeline के जरिए जापान, कोरियाई प्रायद्वीप और चीन के साथ तेल निर्यात में बहुत अधिक सपोर्ट हासिल किया है और निश्चित तौर पर इससे रूस को फायदा हुआ है। हालांकि यहाँ पर एक बात और मैं आपको बताना चाहूँगा कि रूस ने जो उच्च आय वाले लोग हैं उनके ऊपर जो इनकम टैक्स है वो और अधिक बढ़ाने की भी बात की है, लेकिन इससे नुकसान की संभावना नहीं है, बल्कि इससे और उसे फ़ायदा भी होगा। भाई जाहिर सी बात है, जिसकी सैलरी महीने में 10 लाख रुपए है, 25 लाख रुपए है, तो उसको यदि हम उससे हम कहें कि भाई आप मुझे थोड़ा टैक्स ज़्यादा दीजिए तो वो खुशी खुशी दे सकता है। जिसकी सैलरी बहुत ही कम है उससे हम टैक्स ना भी लें या एकदम नॉमिनल टैक्स लें तो इससे कोई नुकसान नहीं है। और यही रूस ने हाल के समय में प्रपोज किया है, जो कि रूस की अर्थव्यवस्था के लिए कहीं ना कहीं एक सपोर्टिव रोल निभाएगा। तो इसी कारण से जो ये सारी गतिविधियां हैं रूस के लिए एक सकारात्मक संदेश दे रही हैं कि लगातार आर्थिक प्रतिबंध लगाने के बावजूद भी रूस ने अपनी अर्थव्यवस्था को बेहतर पोजीशन में लाने में कामयाबी हासिल की है और निश्चित तौर पर इससे हो सकता है कि आगे आने वाले समय में रूस एक बेहतर इनकम वाले देशों की कैटेगरी में बना रहे। ठीक है जी, तो आज की चर्चा में इतना ही। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण सूचना मैं आपको देना चाहूँगा कि यदि आप सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं 2025 और 26 के लिए आपका यदि टारगेट है तो आपके इस टारगेट को अचीव करने में StudyIQ का P2I बैच आपके लिए बहुत अधिक लाभकारी हो सकता है, क्योंकि इसके जरिए आप जीएस के सभी जो पाठ्यक्रम हैं, जीएस के चारों पेपर को आप बेहतर तरीके से पूरा कर सकते हैं। इसके अलावा आपको सीसेट की सुविधा, निबंध की सुविधा भी आपको इसके जरिए मिलेगी। पीटी और मेंस के लेवल पर टेस्ट सीरीज की सुविधाएं आपको मिलेंगी। लगातार आपको मेंटरशिप के जरिए जो सपोर्टिव भूमिका हो सकती है हमारी, वो भी हम आपको प्रदान करेंगे। और इस तरीके से आप रेगुलर वे में अपनी पढ़ाई अच्छे तरीके से पूरी कर सकते हैं और जीएस को बेहतर तरीके से तैयार कर सकते हैं। प्रिलिमिनरी को क्वालिफाई करने में, मेंस को क्वालिफाई करने में StudyIQ IAS टीम आपके साथ लगातार बनी रहेगी। इसके लिए यदि आप इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो दिलीप लाइव कोड का इस्तेमाल करते हुए सत्ताईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में इस कोड को आज ही परचेज कीजिए और 8 जुलाई से मुश्किल से 2-3 दिनों के बाद ही इस कोर्स की शुरुआत हो जाएगी शाम में 6 बजे से। हिंदी, इंग्लिश या इंग्लिश, इनमें से किसी भी मीडियम में आप कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप मेरे कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। निश्चित तौर पर यह कोर्स आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, इससे आप अपनी तैयारी की राह और आसान कर सकते हैं। मिलते हैं फिर किसी और टॉपिक के साथ। अपना ख्याल रखिए। All the best.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।